नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए अब हम यहाँ पर कुछ रियल लाइफ प्रॉब्लम्स करते हैं। तो यहाँ पर हमें दिया गया है कि एक विद्यालय में 20 अध्यापक हैं जो गणित या भौतिकी पढ़ाते हैं। इनमें से 12 गणित पढ़ाते हैं और 4 भौतिकी और गणित दोनों पढ़ाते हैं। कितने अध्यापक भौतिकी पढ़ाते हैं ये आपको बताना है। तो मान लीजिए जो भी अध्यापक गणित पढ़ाते हैं उनके समुच्चय को हम कैपिटल एम से निरूपित करेंगे। किससे निरूपित करेंगे? कैपिटल एम से, ठीक है, जो गणित पढ़ाते हैं। और जो भी भौतिकी पढ़ा रहे हैं उन्हें हम कैपिटल पी से निरूपित करेंगे। क्या इतनी बात समझ में आई? चलिए अब ध्यान से देखिए, तो ये तो हो गया। तो यहाँ पर जो ये दिया गया है कि 20 अध्यापक हैं जो गणित या भौतिकी, मैंने आपको बताया है कि या का मतलब क्या होता है, यूनियन, यानी कि सम्मिलन। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर आपको एन, ठीक है, यानी कि जो टीचर गणित पढ़ाते हैं उनका यूनियन किनके साथ, जो टीचर भौतिकी पढ़ाते हैं। तो ये जो समुच्चय आएगा इन दोनों के सम्मिलन का, उसमें जितने भी अवयवों की संख्या है वो आपको दी गई है कि कितनी है, 20 है। क्या इतनी बात क्लियर है? आगे कहा गया है इनमें से 12 गणित पढ़ाते हैं, यानी कि गणित पढ़ाने वाले जो समुच्चय में अध्यापक है, ठीक है, उसकी संख्या कितनी है उस समुच्चय की, 12, क्योंकि हमारे पास 12 अध्यापक हैं जो गणित पढ़ाते हैं।
आगे दिया गया है और चार भौतिकी और गणित दोनों पढ़ाते हैं। तो देखिए यहाँ पर और शब्द आया है। और का मतलब क्या होता है? इंटरसेक्शन, यानी कि सर्वनिष्ठ। इसका मतलब है यहाँ पर गणित पढ़ाने वाले तथा जो फिजिक्स पढ़ाने वाले दोनों ही अध्यापक हैं, यानी दोनों ही जो यहाँ पर विषय पढ़ाते हैं उनकी गणना की गई है। और वो कितने हैं? चार हैं। और आपको देखना क्या है कि कितने अध्यापक भौतिकी पढ़ाते हैं, यानी कि आपको यहाँ पर P जो समुच्चय है इसमें कितने अवयव हैं ये बताना है। तो इसके लिए हम जानते हैं कि ये एक सूत्र होता है। क्या इतनी बात क्लियर है? तो यहाँ पर जिसकी भी वैल्यू आपको पता है आप उसका मान रख दीजिए। तो क्या आएगा यहाँ पर? ये देखिए यहाँ पर आ जाएगा 20, यहाँ पर आएगा 12, ये हमें फाइंड आउट करना है, और यहाँ पर आएगा 4। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। 20 बराबर 12 प्लस, इसको आप एज इट इज लिख दीजिए एन पी, ठीक है, और यहाँ पर आएगा माइनस चार। ये क्या हो जाएगा? 20 बराबर 12 माइनस चार हो जाएगा 8, और ये आ जाएगा एन, यहाँ पर आ जाएगा पी। तक क्लियर है? तो यहाँ से आपको क्या मिल गया? यहाँ से एन पी कितना आ गया बताइए? ये आ गया 12। क्या सभी का ये आया? बताइए, 12 आ गया सभी का? यदि हाँ तो ये बिल्कुल सही है, एनपी यहाँ पर 12 आएगा। चलिए अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। यहाँ पर क्या कह रहा है कि 70 व्यक्तियों के समूह में 37 कॉफी, बावन चाय पसंद करते हैं और प्रत्येक व्यक्ति दोनों में से कम से कम एक पेय पसंद करता है, तो कितने व्यक्ति कॉफी और चाय दोनों को पसंद करते हैं? तो मान लीजिए कि जो व्यक्ति कॉफी पसंद करते हैं उनके समुच्चय को हम सी कह देते हैं तथा वे व्यक्ति जो चाय पसंद करते हैं उनके समुच्चय को हम टी कह देते हैं। क्या इतनी बात क्लियर है? यहाँ पर दिया गया है कि जो व्यक्ति कॉफी पसंद करते हैं उनकी संख्या कितनी है? 37, ठीक है। और जो व्यक्ति चाय पसंद करते हैं उनकी संख्या कितनी है? 52। इतना क्लियर है। अब यहाँ पर क्या कहा गया है कि ये जो बात हो रही है ये 70 व्यक्तियों के समूह की है, ठीक है। यानी कि जो कोई एक समूह होगा जिसमें 70 व्यक्ति हैं उनकी बात की जा रही है कि उनमें से इतने लोगों को कॉफी तथा इतने लोगों को चाय पसंद है। आगे यहाँ पर एक और लाइन कही गई है और वो क्या है कि देखिए, प्रत्येक व्यक्ति दोनों में से कम से कम एक पेय पसंद करता है, यानी कि ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं होगा जिसे ना ही कॉफी ना ही चाय पसंद हो।
समझ में आया? ये यहाँ पर इंफॉर्मेशन इसीलिए दी गई है, यानी कि हर व्यक्ति को दोनों में से एक ना एक पेय तो पसंद होगा ही। ठीक है, अब देखिए, जब टोटल ही लोग यहाँ पर सत्तर हैं, यानी कि जो लोग हैं जिनका हम यहाँ पर समूह देख रहे हैं, उनमें क्या होगा? कुछ होंगे जिन्हें कॉफी पसंद होगी, है ना, और कुछ होंगे जिन्हें चाय पसंद होगी। और इनका यदि आप सम्मिलन कर दें, ठीक है, तो इसकी संख्या कितनी आएगी? यहाँ पर दी गई है सत्तर, तो ये हो जाएगा सत्तर। समझ में आया? और आपको निकालना क्या है, देखिए कितने व्यक्ति कॉफी और चाय दोनों को पसंद करते हैं, यानी आपको यहाँ पर सी इंटरसेक्शन टी में कितने अवयव हैं ये यहाँ पर ज्ञात करना है। तो आप जानते हैं कि यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आएगा ये सूत्र, ये रिलेशन आप सभी जानते हैं। तो चलिए यहाँ पर इसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पर आ जाएगा सत्तर बराबर, यहाँ पर आ जाएगा थर्टी सेवन यानी कि सैंतीस, ठीक है, प्लस यहाँ पर आएगा फिफ्टी टू, ठीक है, और यहाँ पर क्या आ जाएगा minus N C intersection T. जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर आ जाएगा सत्तर बराबर, ये क्या आ गया एटी नाइन, तो यहाँ पर आ जाएगा एटी नाइन, ये आ जाएगा, यानी कि इसकी वैल्यू नाइनटीन आ जाएगी। इसका अर्थ ये है कि ऐसे व्यक्ति जो कॉफी और चाय दोनों ही पसंद करते हैं उनकी संख्या कितनी है, उन्नीस है। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्न पर। यहाँ पर दिया गया है कि किसी स्कूल के 400 विद्यार्थियों के सर्वेक्षण में 100 विद्यार्थी सेब का रस, 150 विद्यार्थी संतरे का रस, 75 विद्यार्थी सेब और संतरे दोनों का रस पीने वाले पाए जाते हैं। क्या इतनी बात क्लियर है? ज्ञात कीजिए कि कितने विद्यार्थी न तो सेब का रस पीते हैं और न संतरे का रस पीते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले देखिए हम जानते हैं कि कितने बच्चे थे जिन पर सर्वेक्षण किया गया, यानी कितने विद्यार्थी थे। तो 400, इस 400 को हम क्या लेंगे, इसे हम सार्वत्रिक समुच्चय लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आ जाएगा सार्वत्रिक समुच्चय को हम यू से निरूपित करते हैं और इसमें कितने अवयव हैं, तो क्योंकि 400 विद्यार्थी थे तो इसके अवयव 400 हो जाएँगे। क्या इतनी बात क्लियर है? अब मान लीजिए कि जो विद्यार्थी सेब का रस पीते हैं उन सभी के समुच्चय को हम ए कह देते हैं। क्या कह देते हैं? ए। ठीक है, ए कह देते हैं। और ए में जो अवयवों की संख्या है वो कितनी है, यहाँ पर दी गई है 100, तो आप यहाँ पर लिख दीजिए 100।
अब मान लीजिए कि संतरे का रस पीने वाले बच्चों का समुच्चय हम बी से निरूपित कर रहे हैं, ठीक है? तो बी में जो अवयव हैं उनकी संख्या कितनी है? डेढ़ सौ। ये देखिए, क्योंकि डेढ़ सौ बच्चे क्या हैं? संतरे का रस पीते हैं। अब देखिए, पिचहत्तर बच्चे ऐसे भी थे जो सेब तथा संतरे दोनों का रस पीते हैं। तथा मतलब क्या हुआ? और और जो ये शब्द है और, ये हमेशा कब आता है? जब इंटरसेक्शन की बात होती है, यानी कि ये क्या है? ये ए तथा बी के इंटरसेक्शन में कितने अवयव हैं उनकी संख्या दी गई है। कितने हैं यहाँ पर? पिचहत्तर। ये तो काफी आसान था। अब आप मुझे ये बताइए कि यहाँ पर आपको निकालना क्या है। आपको कहा गया है कि देखिए, याद कीजिए कि कितने विद्यार्थी हैं जो ना तो सेब का रस पीते हैं और ना ही संतरे का। तो पहले हम बात करेंगे उनकी जो सेब का रस नहीं पीते हैं। तो देखिए, जो सेब का रस पीते हैं यदि वो समुच्चय ए में है तो जो सेब का रस नहीं पीते हैं वो किस समुच्चय में होंगे? वो ए के पूरक में होंगे, यानी कि ए डैश में, है ना? ऐसे ही जो बच्चे संतरे का रस नहीं पीते हैं वो किस समुच्चय में होंगे? वो बी के पूरक में होंगे, यानी कि बी डैश में। क्या इतना क्लियर है? और यहाँ पे हमें देखना है कि ऐसे विद्यार्थी जो दोनों ही रस नहीं पीते हैं, यानी कि दोनों के पूरक का इंटरसेक्शन, आपको क्या निकालना है? आपको निकालना है ए डैश, ठीक है, इंटरसेक्शन बी डैश, और इसमें कितने अवयव हैं ये आपको ज्ञात करना है। और आप ये जानते हैं कि डी मॉर्गन लॉ से हम या डी मॉर्गन के नियम से हम इस समुच्चय को, किस समुच्चय को देखिए, यहाँ पर जो ये समुच्चय है इसे हम क्या लिख सकते हैं? इसे हम ए यूनियन बी पूरे का पूरक लिख सकते हैं, यानी कि कुछ इस प्रकार से, ये देखिए ए यूनियन बी, ठीक है, और इस पूरे का पूरक, ठीक है। अब यदि ये दोनों जो समुच्चय हैं वो समान है तो इनमें अवयवों की संख्या भी समान होगी। क्या इतनी बात क्लियर है? अब देखिए, यदि मैं बात करूं ए यूनियन बी की तो ये पूरा का पूरा एक सेट है और इसका कॉम्प्लीमेंट, तो इसका कॉम्प्लीमेंट हमें कैसे मिलता है? सार्वत्रिक समुच्चय में से क्या करना होगा? ए यूनियन बी को माइनस करना होगा, तो हमें मिल जाएगा ए यूनियन बी का पूरक, ये तो आप जानते हैं। लेकिन हमें यहाँ पर क्या दिया गया है? हमें यहाँ पर इस समुच्चय के अंदर कितने अवयव हैं ये निकालना है, यानी कि यहाँ पर आप सार्वत्रिक समुच्चय में कितने अवयव हैं ये लिखिए और माइनस ए यूनियन बी में कितने अवयव हैं ये लिखिए। क्या इतनी बात क्लियर है? अब यहाँ पर ये देखिए, जो सार्वत्रिक समुच्चय है उसमें तो 400 विद्यार्थी हैं, तो यहाँ पर आ जाएगा 400, ठीक है, माइनस यहाँ पर क्या आएगा, तो आप इसे किस प्रकार से लिख सकते हैं, N A plus N B, यानी कि बी के अवयवों की संख्या माइनस इन दोनों के इंटरसेक्शन में जितने भी अवयव हैं उनकी संख्या। क्या इतनी बात क्लियर है? अब यहाँ पर क्या आएगा, आप यहाँ पर लिखेंगे 400 माइनस एन ए कितना है 100 प्लस एन बी कितना है 150 माइनस ये कितना है 75। क्या इतनी बात क्लियर है? जब आप इसे सॉल्व करेंगे इसे तो क्या आएगा बताइए, ये आ जाएगा 250 माइनस पिचहत्तर, यानी कि एक सौ पिचहत्तर आ जाएगा। ठीक है, तो ये क्या आ जाएगा 400 माइनस एक सौ पिचहत्तर। क्या इतनी बात क्लियर है? और जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो बताइए क्या आएगा, तो ये आ जाएगा 225। सबका यही आया, यानी कि 225 बच्चे हैं जो ना तो सेब का रस पीते हैं और ना ही संतरे का। क्या इतनी बात क्लियर है? तो इस तरीके से कई बार आपको डी मॉर्गन का नियम भी लगाना पड़ सकता है। ठीक है, तो थोड़ा सा आप अपनी और समझ लगाएंगे तो इस तरीके के प्रश्न यदि आएंगे तो आप उन्हें आसानी से हल कर लेंगे।